हेलो दोस्तों, Mithila Zone आप सभी का स्वागत है। आखिरकार जिस चीज़ का इंतजार था वो समय आ ही गया। सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन पर ट्रेन परिचालन का समय आ गया है कि कब जो है ट्रेन परिचालन होगा, किस समय में जो है ट्रेन परिचालन होगा। ये उन सभी क्षेत्रवासियों के लिए जो कि सहरसा फारबिसगंज रेल लाइन पर ट्रेन परिचालन के लिए करीब वर्षों से जो है इंतजार कर रहे हैं, उन सभी के लिए आज एक खुशखबरी है कि सहरसा फारबिसगंज रेल लाइन पर ट्रेन परिचालन की अनुमति मिल गई है। पूरा वीडियो दोस्तों आप सभी लास्ट तक जरूर देखिएगा। आज का ये वीडियो बनाने में मुझे भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, क्योंकि इससे पहले जब भी मैं वीडियो बनाता था तो उस, उसमें जो है कुछ भी अच्छी खबर नहीं बता पाता था सहरसा फारबिसगंज रेल लाइन को लेकर कि ट्रेन कब तक चलेगा। करीब एक साल से जो है ट्रेन को समय का जो है आगे बढ़ाया जा रहा है, लेकिन आज का दिन जो है ये सहरसा फारबिसगंज रेल लाइन के लिए एक बहुत बड़ा खुशखबरी का दिन है, जो कि मैं आप सभी को आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो आइए दोस्तों बढ़ते हैं वीडियो में आगे और जानते हैं किस प्रकार से जो है सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन पर ट्रेन का परिचालन होने वाला है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार का जो है नोटिस जारी किया गया है रेलवे बोर्ड की तरफ से, जिसमें कि जो है दो नई ट्रेनों के बारे में सूचना दी गई है। जो सबसे पहला ट्रेन है वो है दानापुर से लेकर जोगबनी, यानी कि दरभंगा से फारबिसगंज रेल लाइन पर जो है पहला ट्रेन का अनुमति है। और दूसरा ट्रेन है वो है जोगबनी से सहरसा, यानी कि सहरसा से फारबिसगंज रेल लाइन। तो आज की इस वीडियो में आप सभी को जो है सहरसा फारबिसगंज रेल लाइन पर जो है ट्रेन के बारे में पूरी जानकारी दूंगा और इससे अगले वीडियो में आप सभी को जो है दरभंगा फारबिसगंज रेल लाइन पर जो है ट्रेन को लेकर पूरी जानकारी दूंगा। तो आइए जानते हैं आज की इस वीडियो में सहरसा फारबिसगंज रेल लाइन के बारे में। तो यहाँ से देख सकते हो introduction of Jogbani Saharsa express daily. यहाँ पे एक एक्सप्रेस ट्रेन की बात की जा रही है जो कि चलने वाली है जोगबनी सहरसा और सहरसा से जोगबनी के बीच में। तो यदि बात करें हम सहरसा से इस ट्रेन के खुलने के बारे में, तो वो होने वाला है रात के ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर। ग्यारह बजकर पचपन मिनट पर जो है सहरसा से खुलेगी। उसके बाद जो है सुपौल पहुंचेगी बारह पैंतालीस पे और उसके बाद जो है सुपौल में दो मिनट का हॉल्ट। फिर जो है Saraigarh पहुंचेगी एक अठारह पे, उसके बाद जो है वहाँ भी दो मिनट का हॉल्ट। उसके बाद जो है ये ट्रेन पहुंचेगी ललितग्राम एक पचपन पे। वहाँ पे जो है करीब आधे घंटे का हॉल्ट होगा, क्योंकि वहाँ पर जो है ट्रेन को जो है रिवर्स करना पड़ता है। आप सभी को पता होगा ये कि ललितग्राम के आगे जो है नहीं जाती है कोई ट्रेन, ट्रेन को वहाँ से रिवर्स करना पड़ता है। फिर जो दोस्तों वो ट्रेन फारबिसगंज पहुँचेगी तीन बजकर दस मिनट पे। तीन बजकर दस मिनट के बाद जो है फारबिसगंज में जो है उसका बीस मिनट का हॉल्ट रहने वाला है। उसके बाद जो है वो ट्रेन तीन तीस पे जो है फारबिसगंज से खुलेगी और चार बजे जो है जोगबनी पहुँच जाएगी। उसके बाद जो है जोगबनी से इस ट्रेन का जो है खुलने का टाइम होगा चार बजकर तीस मिनट पे और उसके बाद जो है सहरसा यही ट्रेन पहुंचेगी रात के नौ बजकर चालीस मिनट पे। तो इस प्रकार का जो दोस्तों कुछ टाइम टेबल जारी आ गया है कि इस प्रकार से जो है कुछ ट्रेनें चलाई जाएगी। दोस्तों क्या आप सभी को लगता है कि ये टाइम टेबल सही है? रात के ग्यारह बजकर पचपन मिनट पे सहरसा से फारबिसगंज के बीच ट्रेन दी गई है, किस प्रकार से जो है यात्री इसका लाभ उठा पाएंगे, मुझे अभी जो है यही समझ नहीं आ रहा है।
ये ऑफिशियल नोटिस के जो है टाइम टेबल पर देख कर जो है आपके मन में क्या विचार आ रहा है, अपने विचार जो है हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। इसके बाद जो है काफ़ी सारे लोगों ने जो है इसके ऊपर बातचीत चालू करी, जिसमें कि उन्होंने देखा कि मतलब क्या ये ट्रेन के जो है हॉल्ट्स जो है सिर्फ यही रहने वाले हैं, यानी कि जोगबनी के बाद सीधा ट्रेन फारबिसगंज पहुँचेगी, फारबिसगंज से ललितग्राम, ललितग्राम से Saraigarh, सुपौल, सहरसा, क्या बीच में जो भी स्टेशन है उन पर ट्रेन नहीं रुकने वाली है? तो इसके ऊपर जो है अभी काफ़ी चर्चा हो रहा है कि क्या ये ट्रेन को जो है एक्सप्रेस ट्रेन में गिनती करके जो है उनको किसी भी जो है छोटे मोटे स्टेशनों पे जो है नहीं रोका जाएगा। तो इसके ऊपर जो है कोई भी अभी ऑफिशियल नोटिस नहीं आया है। जब इसके ऊपर जो है कुछ ऑफिशियल नोटिस आता है तो मैं आप सभी को जो है वीडियो के माध्यम से ज़रूर पहुंचाऊंगा। क्या पता ये ट्रेन जो है ये डेमू एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेन हो, जैसे कि अभी सहरसा से दरभंगा रेल लाइन पर चलता है, उनको भी ट्रेन को जो है वो डेमू एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेन में जो है गिनती करते हैं। तो देखना ये है कि आ, आगे क्या होता है। और अभी जो है ये सिर्फ टाइम टेबल आया है ट्रेन का कि इस प्रकार से जो है सहरसा से जोगबनी और जोगबनी से सहरसा के बीच में जो है ट्रेन चलाया जाएगा, लेकिन कोई तारीख जो है इसके बारे में नहीं बताया गया है। इसके बारे में बताया गया है कि इनॉग्रल रन जिस दिन होगा तो उसके बारे में जो है सूचना बहुत जल्द दी जाएगी, यानी कि ट्रेन का उद्घाटन जो है कब किया जाएगा। अब उद्घाटन भाई कब करेंगे, ये रात के 12 बजे आकर जो है ट्रेन का उद्घाटन करेंगे, इस तरह से क्या उद्घाटन होगा? तो देखना ये दोस्तों कि इसके ऊपर जो है आगे क्या मतलब खबर आता है, क्या यही रहने वाला है ट्रेन का कंफर्म टाइम टेबल। मैं अपने चैनल के माध्यम से पूरा पूरा प्रयास करूंगा कि सहरसा फारबिसगंज रेल लाइन के सारी खबर आपके पास जरूर पहुंचे। अगले वीडियो में आप सभी को दरभंगा फारबिसगंज रेल लाइन के बारे में पूरा सूचना दूंगा, तो उसके लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।